नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको झारखंड सरकार द्वारा महिलाओं के लिए चलाए जा रहे मुख्यमंत्री maiya samman yojana के बारे में आपके सभी सवालों का एक एक करके जवाब देने वाला हूं, ताकि इस योजना को लेकर के आपके मन में जो भी उलझन है वह दूर हो सके। इस वीडियो में इस योजना से जुड़ी जिन महत्वपूर्ण बातों को आपको बताने वाला हूं वह है मुख्यमंत्री maiya samman yojana क्या है, इसका लाभ किसे मिलेगा, इसका फॉर्म कहाँ से मिलेगा, इस योजना में इसका फॉर्म की फ़ोटोकॉपी या फिर डाउनलोड की गई फॉर्म का कलर प्रिंट आउट फॉर्म चलेगा या नहीं चलेगा, और इसका लाभ लेने के लिए कौन-कौन सी कागजात का होना ज़रूरी है तथा इसका फॉर्म कैसे भरें और फॉर्म भरने के बाद इसे online कहाँ से और कैसे कराना है, इसकी पूरी प्रक्रिया क्या है, इन सभी बातों को आगे इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अगर अभी तक आपने हमारे channel Hindi Tricks and Masti को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन ज़रूर कर लें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए बिना समय गवाए जानते हैं मुख्यमंत्री maiya samman yojana के बारे में। दोस्तों, पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन द्वारा शुरू की गई मुख्यमंत्री behan beti स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना का ही नाम को बदल करके अब मुख्यमंत्री maiya samman yojana कर दिया है, जिसमें झारखंड के उन सभी महिलाओं को प्रति माह पंद्रह तारीख को एक हजार रुपये की समान राशि दिया जाएगा जिसकी उम्र 21 वर्ष से लेकर के उनचास वर्ष तक की है और जिनका नाम झारखंड के लाल, हरा, पीला, सफ़ेद या किसी भी प्रकार के राशन कार्ड में है और जिनका वोटर आईडी कार्ड बना हुआ है। तो दोस्तों, ये तो हुई इस योजना के बारे में जानकारी। आइए अब जानते हैं इसके फॉर्म के बारे में। तो दोस्तों, इस योजना के फॉर्म को लेकर के आम लोगों में काफ़ी कंफ्यूजन बना हुआ है, तो मैं आपको नई अपडेट जानकारी के अनुसार बता दूं कि इसका नया फॉर्म जारी हो चुका है जो कि कुल चार पन्नों की है और अभी ताज़ा जानकारी के अनुसार इस फॉर्म की फ़ोटोकॉपी या फिर रंगीन प्रिंट आउट फॉर्म नहीं चलेगा, क्योंकि इस फॉर्म को 31 जुलाई को ही सरकार की ओर से प्रिंट करके सभी आंगनबाड़ी सेविका को 50 से 100 की संख्या में फ्री में फॉर्म उपलब्ध करा दिया गया है और उसे अपने अपने क्षेत्र में इसे वितरण करने के भी आदेश दिया जा चुका है और उसे बताया गया है कि आगे और अधिक फॉर्म की ज़रूरत होने पर फिर से सरकार की ओर से फॉर्म फ्री में उपलब्ध कराया जाएगा। तो आपको उसी के पास से फॉर्म को लेना है और फॉर्म भरने के बाद फॉर्म के पहले पेज में आंगनबाड़ी सेविका या सहायिका का मोहर एवं साइन करवाना यानी कि वेरीफाई करवाना अनिवार्य है, तभी आपका फॉर्म online होगा। और अगर आप इस फॉर्म को कहीं से जेरोक्स करवाते हैं या फिर इसका रंगीन प्रिंट आउट निकलवाते हैं तो वह फॉर्म नहीं चलेगा। तो यहाँ तक यह क्लियर हो गया कि कौन सा फॉर्म चलेगा और कौन सा नहीं। आइए अब जानते हैं इस फॉर्म को भरने के बाद इसका online आपको कहाँ से और कैसे करवाना है। तो दोस्तों, इस फॉर्म को online करने के लिए आपके पंचायत स्तर पर कैंप का आयोजन किया जाएगा, जो कि 3 अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक चलेगा और इसके बाद यह योजना जारी रहेगा। लेकिन फिर इसके लिए आपको अपने नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र जाना होगा और वहां से आपको अपना फॉर्म को online कराना होगा। तो अभी इस योजना का फॉर्म online करने के लिए आपको फॉर्म को लेकर के अपने पंचायत के कैंप में जाना है और वहां पे प्रज्ञा केंद्र संचालक के द्वारा आपके फॉर्म को online किया जाएगा, जिसके लिए जिसके नाम से फॉर्म भरा गया है उसका होना अनिवार्य है, क्योंकि उसका केवाईसी होगा, यानी आवेदिका को अपना बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन कराना होगा, मतलब उसके फिंगरप्रिंट को स्कैन कर कर उसकी पहचान की जाएगी और वहीं पे उसका एक लाइव फोटो भी लिया जाएगा। जिस प्रकार आधार कार्ड बनवाते वक्त आपका एक फ़ोटो खींचा जाता है, उसी प्रकार कैंप में ही आपका एक लाइव फ़ोटो लिया जाएगा। इसके बाद आपके द्वारा जमा की गई फॉर्म और उसमें जो भी आप डॉक्यूमेंट जमा दीजिएगा उन सभी को पीडीएफ में स्कैन किया जाएगा और आपका डॉक्यूमेंट को online अपलोड भी पोर्टल पर किया जाएगा। यह सब प्रक्रिया पूरी होने के बाद आपको वहां से एक पावती रसीद दिया जाएगा और फिर कुछ ही दिनों में जांच अधिकारियों द्वारा आपकी डिटेल की जांच की जाएगी और वहां से जब आपका फॉर्म को अप्रूव कर दिया जाएगा तो आपके मोबाइल फ़ोन में एसएमएस के या फिर कॉल के ज़रिए इसकी सूचना आ जाएगी। इसकी सूचना सरकार की ओर से आपको दी जाएगी कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो गया है। और फिर प्रत्येक महीना पंद्रह तारीख को आवेदिका के अकाउंट में एक हज़ार रुपये की राशि सरकार की ओर से भेज दी जाएगी। तो दोस्तों, आइए अब जानते हैं इस योजना का लाभ लेने के लिए कौन कौन से आवश्यक दस्तावेज की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो इसके लिए आवेदिका को झारखंड का निवासी होना अनिवार्य है और उसका आधार कार्ड भी होना अनिवार्य है और उसके आधार कार्ड में जो उम्र लिखा हुआ होगा वही उम्र मान्य होगा। और जिस भी महिला का फॉर्म को भरना चाह रहे हैं उसका नाम झारखंड सरकार द्वारा जारी की गई किसी भी प्रकार की राशन कार्ड में होना अनिवार्य है, चाहे वह लाल कार्ड हो, पीला कार्ड हो, हरा कार्ड हो या सफ़ेद कार्ड हो। और आवेदिका का वोटर आईडी कार्ड यानी कि मतदाता पहचान पत्र भी होना अनिवार्य है। इसके बाद महिला के नाम से ही बैंक अकाउंट यानी कि खाता का भी होना जरूरी है, चाहे वो आधार से लिंक हो या नहीं हो, कोई भी अकाउंट चलेगा। अगर आधार से अकाउंट लिंक नहीं है तो इसी साल के दिसंबर तक आपको आधार कार्ड से लिंक करा लेना है, क्योंकि दिसंबर के बाद से आपका आधार लिंक यानी आधार सीडिंग जिसे डीबीटी भी कहा जाता है, उसी अकाउंट में आपका पैसा भेजा जाएगा। इसके बाद यदि आवेदिका का पैन कार्ड है तो आप इसे भी दे सकते हैं, और अगर नहीं है तो यह अभी ज़रूरी नहीं है। बिना पैन कार्ड के भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि पैन कार्ड का विकल्प इसमें वैकल्पिक विकल्प दिया हुआ है कि है तो आप भरें, नहीं है तो इसे आप छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद आवेदिका का पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी चाहिए, जो कि फॉर्म भरते वक्त आपको फॉर्म में चिपकाना पड़ेगा।
और उसमें आपको अपना मोबाइल नंबर भी देना अनिवार्य है। दोस्तों, ये हुई आवश्यक दस्तावेज की बात। आइए अब जानते हैं इन सभी दस्तावेजों के होने के बावजूद कौन-कौन सी महिलाएं इस योजना का लाभ नहीं ले सकती है। दोस्तों, वह सभी महिलाएं जो इस योजना का लाभ नहीं ले सकती है जिनकी खुद की या फिर उनके पति की सरकारी नौकरी हो या फिर सरकार द्वारा सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थान में नियमित अस्थायी कर्मी, संविदा कर्मी या मानदेय कर्मी के रूप में नियोजित है अथवा सेवानिवृत्ति के उपरांत pension या पारिवारिक pension प्राप्त करते हैं या फिर जिनके परिवार का कोई भी सदस्य इनकम टैक्स भरता है या फिर महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग झारखंड के द्वारा संचालित किसी सामाजिक सुरक्षा pension योजना का लाभ पूर्व से प्राप्त कर रहा है या फिर कर्मचारी भविष्य निधि यानी कि ईपीएफ खाताधारी है या वर्तमान अथवा भूतपूर्व में परिवार का कोई भी सदस्य संसद या विधायक रहा है, उन सभी महिलाएं इस योजना का लाभ नहीं ले सकती है। तो दोस्तों, अब आप में से बहुत सारे लोग यह जानना चाह रहे होंगे कि इस फॉर्म को सही से कैसे भरें। तो इसके लिए आप हमारे चैनल पर मेरे पिछले वीडियो को देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप हमारे चैनल के पेज पर भी आकर के इस वीडियो को देख सकते हैं कि इसका फॉर्म को सही से कैसे भरना है। इसका पूरा कंप्लीट वीडियो बनाया गया है और एक-एक बातों को बहुत ही अच्छी तरह से समझाया गया है, जिसे देखने के बाद आप खुद से भी अपना फॉर्म को भर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी झारखंड के मुख्यमंत्री maiya सम्मान योजना के अभी तक की सबसे लेटेस्ट जानकारी। अगर इस योजना में किसी भी तरह का कोई बदलाव होता है या फिर कोई नई जानकारी निकलकर सामने आती है तो इसकी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से जल्द ही दे दी जाएगी। इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा और नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लेना होगा, ताकि हमारे चैनल पर जब भी नया वीडियो अपलोड हो तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अगर इस संबंध में आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी लोगों तक यह जानकारी पहुंच सके और सभी लोग इसका लाभ उठा सके। जल्द मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ।